उठने बैठने में समस्या होती है, सीढ़ियाँ चढ़ने उतरने में तकलीफ होती है, नसें खींचती हैं, घुटने के पीछे की नसें खींच रही हैं या शरीर में नसें ब्लॉक होती जा रही हैं, कमजोर होती जा रही हैं, शरीर में दर्द रहता है या हड्डियों से जुड़ा हुआ किसी प्रकार का भी दर्द है। आज मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताने वाली हूँ जिसे आपको दो वक्त लेनी है दिन में, सुबह एक चम्मच और शाम के वक्त एक चम्मच ले लेनी है। इसकी मदद से आपकी नसों से जुड़ी सारी ही समस्याएं जड़ से खत्म हो जाएंगी। अगर आपको वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगती है तो लाइक के बिना नहीं जाइएगा, वीडियो को शेयर अवश्य कर दीजिएगा ताकि जिनको भी इस वीडियो की आवश्यकता है उन तक यह वीडियो पहुंच जाए। नसें जब कमज़ोर होने लगती हैं या नसों में किसी तरह की ब्लॉकेज आ जाती हैं तो शरीर में कई सारी समस्याएं देने लगती हैं। अब हमें कैसे पता चलेगा कि हमारी नसें कमज़ोर है या नहीं, आइए जानते हैं। नमस्कार, मेरा नाम Preeti Deo है। All healthy tips YouTube channel पे आप सभी का स्वागत करती हूँ। नसें हमारे शरीर में सिर से लेकर पैर के अंगूठे तक पूरे ही अंगों में फैली होती हैं। नसों का काम शरीर में रक्त का प्रवाह होता है और जिससे वह जरूरी पोषक तत्व एक जगह से दूसरे जगह तक पहुंचाने का काम करती हैं। इसी प्रकार से हमारे शरीर में सत्तर हजार नाड़ियां होती हैं और यह सत्तर हजार नाड़ियों का काम एक जगह से दूसरे जगह तक संवाद पहुंचाने का होता है। किसी कारणवश यह नाड़ियां या नसें अगर खराब होने लगती हैं, ब्लॉक होने लगती हैं, तो शरीर में कई सारे रोग उत्पन्न होते हैं। आज का नुस्खा आजमाया हुआ है, इसे मैं खुद भी आजमाती हूँ और मैं अपने जो भी शरीर के दर्द हैं, जो पेन है, वो दूर कर लेती हूँ। मेरी एड़ी में दर्द रहता है और इसके लिए वह मुझे काफ़ी फ़ायदा करता है। इसे आपको कितने दिन लेना है, कैसे इसे तैयार करना है, यह पूरी ही प्रक्रिया आज वीडियो में मैं बताने वाली हूँ। इसे ध्यान से देखिएगा क्योंकि इसकी मात्रा जाननी आवश्यक है और किस प्रकार से इसे प्रयोग करना है इस नुस्खे को बनाने के लिए वह भी जानना आवश्यक है। नसें जब कमज़ोर होने लगती हैं तो उसके कुछ लक्षण हमारे शरीर में दिखाई देने लगते हैं, जैसे कि हाथ पैर में सुन्नपन होने लग जाना, हाथ पैर में झनझनाहट होना, पैर के तलवे में भी दर्द और झनझनाहट महसूस होता है, हाथ की हथेली और पैर के तलवे गर्म होने लग जाते हैं, कभी-कभी वहां पर जलन जैसा भी महसूस होता है, नसें खींचने लगती हैं और इससे पैर में झनझनाहट, सुन्नपन, चींटियां काटने जैसा दर्द दिखाई देता है।
यह जिस भी शरीर के जिस भी अंग पर यह नसें नाड़ियां खराब होने लगती हैं, वहां पर यह समस्या उत्पन्न करने लगती हैं और इसे अगर सही वक्त पर इसका इलाज नहीं किया जाए तो यह गंभीर रूप भी ले लेती हैं। अगर आपको लगातार सिर में दर्द बना रहता है, माइग्रेन का दर्द रह रहा है, तो इसे आपको बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं करनी चाहिए। बार-बार आप पेन किलर दवाइयाँ खा रहे हैं, फिर भी अगर आपका यह दर्द नहीं जा रहा है तो आपको आज जो मैं रेमेडी बता रही हूँ, जो नुस्खा बता रही हूँ, उसे अवश्य ही उपयोग करनी चाहिए। अगर हम इसे सही वक्त पर इसका इलाज नहीं करें तो इससे कई सारी गंभीर समस्या हो सकती हैं, जैसे कि हाथ पैर में सुन्नपन हो जाएगा, पैरालिसिस तक की भी समस्या देखी जाती है और ब्रेन में स्ट्रोक, हार्ट अटैक की समस्या भी इनमें शामिल है। तो आइए जान लेते हैं इस नुस्खे को हमें किस प्रकार से तैयार करना है। इस नुस्खे को तैयार करने के लिए हम एक बर्तन ले लेंगे। बर्तन में हमें दो कप पानी डाल देनी है। पानी में अच्छे से उबाल आ जाए तो गैस का फ्लेम बिल्कुल लो पर कर दीजिए। अब इसके बाद हम इसमें लेंगे एक सामग्री, उसका नाम है बड़ी इलायची। बड़ी इलायची बहुत फायदेमंद होती हैं और यह मसालों में प्रयोग की जाती हैं। इसकी तासीर गर्म होती है, लेकिन बड़ी इलायची शरीर में पाचन शक्ति को बढ़ा देती है। पाचन क्रिया अच्छा हो जाता है तो शरीर की बहुत सारी बीमारियां दूर हो जाती हैं। बड़ी इलायची का प्रयोग हमारे शरीर में गैस, कब्ज, एसिडिटी को भी दूर करने के लिए किया जाता है। गठिए और अर्थराइटिस के दर्द को भी दूर करने में काफ़ी फायदेमंद होता है। अगर आपको jodon me dard रहता है, घुटने में दर्द रहता है या शरीर में अकड़न थकावट होती है, पाचन संबंधित कोई भी समस्या है तो भी आपके लिए यह बहुत फायदेमंद है। यह नसों के ब्लॉकेज को भी साफ कर देता है। एक बड़ी इलायची का सिर्फ प्रयोग करना है। इलायची को अच्छे से तोड़ लें और इसे इसके जो दाने होते हैं उसको कूट लेना बहुत आवश्यक होता है। दूसरी जो सामग्री हम इसमें डालेंगे वह डालेंगे लौंग। लौंग भी बहुत फायदेमंद होता है सूजन को दूर करने के लिए और दर्द को दूर करने के लिए। लौंग के तेल का इस्तेमाल दर्द को दूर करने के लिए किया जाता है। इसमें एसेंशियल ऑयल होते हैं जो हमारे शरीर में नसों के ब्लॉकेज को खोल देते हैं और नाड़ियों को भी मजबूती देने का काम करते हैं और दर्द की समस्या को पूरी तरह से गायब कर देते हैं। हमने यहाँ पर सिर्फ तीन लौंग का ही इस्तेमाल करना है। एक और सामग्री हम मिलाने वाले हैं, वह सामग्री है दालचीनी। दालचीनी बहुत फायदेमंद होती है और इसकी तासीर भी गर्म होती है। दालचीनी पाचक का काम करती है, शरीर में डाइजेशन को बढ़ाती है और नसों के ब्लॉकेज को खोलने में भी यह मदद करती है। दालचीनी का प्रयोग दर्द को दूर करने के लिए किया जाता है और जब भी शरीर में नसें ब्लॉक होती हैं, नाड़ियां कमजोर पड़ती हैं तो काफ़ी दर्द होने लगता है। तो इस दर्द से राहत पाने के लिए आपको यह बहुत मदद करने वाला है।
आगे मैं वीडियो में आपको बताऊंगी किस प्रकार से आप इसका प्रयोग करेंगे, क्योंकि ये सारे ही गरम मसाले हैं तो इसका प्रयोग हमें ध्यानपूर्वक करना चाहिए, इसीलिए वीडियो को पूरा देखिएगा पूरी जानकारी के लिए।
हमने यहाँ पर आधे इंच का दालचीनी का टुकड़ा लिया है, एक बड़ी इलायची लिया है और तीन लौंग का ही इस्तेमाल किया है।
अब यह तीनों ही सामग्री को हम दरदरा कूटकर इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। इसके बाद आप देख सकते हैं पानी में हल्का उबाल आने लग गया है, तो हम इसमें यह कुटे हुए सामग्री को डाल देंगे। अब इसे ढककर हमें चार मिनट के लिए बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे पका लेना है। इसके बाद चार मिनट जब होने लग जाता है तो इस मसाले के जितने भी सत्व हैं, गुण हैं, एसेंशियल ऑयल हैं, यह पानी में घुल मिल जाते हैं और इससे यह आपका काढ़ा बनकर तैयार हो जाता है। चार मिनट के बाद आप गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ढका हुआ ही रहने देंगे और इसके बाद आप पाँच मिनट का और वक्त का इंतज़ार करेंगे। पाँच मिनट होने के बाद यह हल्का गुनगुना हो जाएगा, यानी ज़्यादा ना गर्म न ठंडा। अब इसे छान कर आपको एक कप में निकाल लेना है। ये आधा कप ही आपका काढ़ा रह जाएगा। आधा कप काढ़े को आपको किस तरीके से इस्तेमाल करना है, तो एक बड़े चम्मच से आपको सुबह जब नाश्ता कर लेते हैं, बहुत आवश्यक है, सुबह जब आप नाश्ता कर लेते हैं यानी ब्रेकफास्ट ले लेते हैं, उसके पंद्रह मिनट के बाद आप इसे पी लें। और आपको अगर यह हल्का कड़वा लगता है तो आप इसमें शहद मिलाकर भी ले सकते हैं। यह आपके नसों के ब्लॉकेज को खोलेगा, दर्द को दूर करेगा और आपके शरीर को ताकतवर बनाएगा और जिससे दर्द दूर होने लगेगी और ताकत आने लगेगी। इसी प्रकार से एक बड़े चम्मच को आप शाम के वक्त ले सकते हैं। इससे भी आपके शरीर में दर्द दूर होगी और एक नई ताकत और का एहसास होगा। नसें की ब्लॉकेज, दर्द में आपको काफ़ी आराम मिलेगा। यह मसाले गर्म तासीर के हैं, इसीलिए हमने बताया है कि इसे लेने से पहले आपको नाश्ता करनी है और पंद्रह मिनट का इंतजार करना है। खाली पेट इनको कभी भी नहीं लेनी है, चाहे आप गर्मी के मौसम में ले रहे हो या सर्दी के मौसम में ले रहे हो। गरम मसालों का प्रयोग हमने इसलिए किया है कि ये गरम मसाले ही वात की समस्या को दूर करते हैं और शरीर में नसों की ब्लॉकेज को खोलने का काम करते हैं। तो आज की जो जानकारी थी यहीं तक थी। आज की जानकारी अगर आपको हेल्पफुल लग रही है, अगर आपने इसका फ़ायदा उठाया है, पहले अगर आप इसे जानते थे तो मुझे लिखकर अवश्य बताएं। इस तरह की ही जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसको शेयर करना ना भूलें। तब तक अपना ख्याल रखें, मुस्कुराते रहें। शुक्रिया।